Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने हाल ही में लखनऊ में भाषण दिया और वहां पर साफ साफ बोला है कि छब्बीस हजार सात सौ चवालीस पदों पर उत्तर प्रदेश Police Constable की भर्ती जो है बहुत ही जल्दी प्रारंभ की जाएंगी। बहुत ही जल्दी का मतलब आप समझ सकते हैं अक्टूबर और नवंबर से। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं आगामी वर्ष यानी कि 2022 में आपके चुनाव हैं, तो इसलिए ये जो आपकी वैकेंसी है चुनाव से पहले निकालने का फुल प्रयास करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों की क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, आयु सीमा क्या होना चाहिए और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपकी आवश्यकता पड़ती है, पुरुषों की हाइट कितनी होती है, महिलाओं की हाइट कितनी होती है, ये सब कुछ मैं आपको जरा सी यानी कि छोटी सी वीडियो में सबको समझाने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले तो आप ये मान करके चलें कि जो लोग लास्ट वैकेंसी में बाहर हो गए थे UP Police Constable में और जो उत्तर प्रदेश में कांस्टेबल के रूप में भर्ती होना चाहते हैं, तो उनके लिए ये अंतिम समय है। अंतिम समय का मतलब ये लास्ट मौका है, आप ये समझ सकते हैं, क्योंकि फिर नई सरकार आ जाएगी, फिर नई सरकार में क्या आपकी घोषणा रहेगी बजट में वो उसका देखा जाएगा अलग। फिलहाल आपके सामने जो सामने है वो है छब्बीस हज़ार सात सौ चवालीस पद। ठीक है, इसमें अगर हम आई एज की बात करें तो सर एज जो है ये आपकी 18 से लेके 22 वर्ष तक आपको माना जाएगा या एज जो है वो आपकी काउंट की जाएगी। लेकिन इसमें आपको बता दें जो उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वैकेंसी आई थी उसमें एक वर्ष की छूट दी गई थी। अब ये नोटिस के ऊपर डिपेंड करता है और भर्ती बोर्ड के ऊपर डिपेंड करता है कि इस बार दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। आयु की गणना, अगर ये जो वैकेंसी नवंबर या दिसंबर में या अक्टूबर नवंबर में आ जाती है तो आपकी एज की गणना 1 जुलाई 2021 से की जाएगी, और अगर ये जनवरी के आसपास आती है तो फिर ये 1 जनवरी 2022 से काउंट की जाएगी। डाउट आपका क्लियर, ठीक है। उसके बाद बढ़े क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास आपका होना चाहिए या उसके समकक्ष होना चाहिए। अगर हम बात करें हाइट की, तो हाइट जो है पुरुषों के लिए 168 सेंटीमीटर, चाहे पुरुष ओबीसी का हो, एससी का हो या जनरल कैटेगरी का हो, 168 सेंटीमीटर उसकी हाइट होना चाहिए। लेकिन अगर वो एसटी कैटेगरी का है तो 160 सेंटीमीटर में काम हो जाएगा। वहीं अगर हम बात करें गर्ल्स की हाइट की, तो गर्ल्स की हाइट होती है आपकी एक सौ बावन सेंटीमीटर। लेकिन अगर आप एसटी कैटेगरी को हो, यहाँ पर जनरल, ओबीसी और एससी सभी के लिए वही एक सौ बावन सेंटीमीटर, लेकिन अगर हम एसटी कैटेगरी के हैं तो आपको 140 सेंटीमीटर का होना चाहिए। हम बात करें केवल पुरुषों की, तो पुरुषों को जो सीने का जो फुलाव होना चाहिए 79 से 84, 79 नॉर्मल होना चाहिए, फुलाने के बाद 5 सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए तो वो 84 हो जाता है। लेकिन अगर आप एसटी कैटेगरी एसटी कैटेगरी के हो, एसटी कैटेगरी के वालों के लिए, केवल एसटी कैटेगरी की बात हो रही हो, तो 77 से लेके 82 तक होता है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना।
ठीक है। तो ये हाइट क्लियर हो गई बॉयज़ की भी गर्ल्स की भी। हम बात करें अब रनिंग की। रनिंग जो है बॉयज़ के लिए 4.8 किलोमीटर 25 मिनट में, ठीक है, ये भी क्वालिफाई है, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिलने, केवल क्वालिफाई करना है आपको, ठीक है। फिर अगर हम बात करें गर्ल्स की रनिंग की तो 2.4 किलोमीटर 16 मिनट में, ठीक है, तो ये आपकी रनिंग है। फिर उसके बाद बाकी सब डॉक्यूमेंट्स की अगर हम बात करें, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास, क्योंकि जब जब उत्तर प्रदेश Police Constable की वैकेंसी आई तो इन लोगों ने जो जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास प्रमाण पत्र जो है वो नए मांगने का प्रयास किया। हालांकि हम थोड़ा सा वेट करेंगे, वेट का मतलब हम वैकेंसी का वेट करेंगे, कब से ये मांगने का प्रयास कर रहे हैं तब मैं आपको बिल्कुल वीडियो बना करके स्पष्ट रूप से बता दूंगा। फिलहाल अभी जल्दबाजी नहीं कीजिएगा। हाँ, ये वैकेंसी मुझे अभी ऐसा लग रहा है कि नवंबर के एंड होते तक या अक्टूबर के प्रारंभ में ही ये निकालने का प्रयास करेंगे, क्योंकि मुख्यमंत्री जी ने जिस तरीके से भाषण दिया है, आप लोगों ने वीडियो देख ली होगी। अगर वीडियो देखी भी नहीं है तो एक बार यूट्यूब पे सर्च करके देख लीजिएगा। अगर मैं यहाँ पर अपलोड करूँगा तो फिर वो कॉपीराइट कंटेंट भी हो जाएगा और वीडियो भी लंबी हो जाएगी, तो आप एक बार देख लीजिएगा, कई चैनल पर डली हुई है, ठीक है, वहाँ से आपको पता चल गया होगा। और हालांकि आपने देख भी ली होगी अगर आप उत्तर प्रदेश में Police Constable बनना चाहते हैं। लेकिन मैं आपसे बोलूँगा ये बिल्कुल लास्ट टाइम है आपके लिए, क्योंकि इसके बाद ये सरकार की आ, आ, इस सरकार का जो कार्यकाल है वो ख़त्म होने वाला है। नेक्स्ट जो सरकार है कोई नहीं कह सकता कौन बनेगा। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप ये मान करके चले, ये जो आपकी वैकेंसी है Police Constable की, आप इसको अंतिम मान करके चलें, नहीं इसी वैकेंसी में हमको क्या लेना है, सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो ये सारी आपकी क्वालिफिकेशन हो गई, लगभग सभी चीज़ मैंने आपको बता दी है। मूल निवास और जाति प्रमाण पत्र का भर्ती बोर्ड के जब नोटिस जारी कर देगा उसके बाद मैं आपको बता दूंगा। और ये हाइट के बारे में मैंने आपको बता दिया, रनिंग के बारे में मैंने आपको बता दिया। हम बात करें पेपर के बारे में, तो पेपर में देखो सर डेढ़ सौ क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, जिसमें हिंदी, रीजनिंग, मैथ और जीके, ठीक है, डेढ़ सौ क्वेश्चंस आते हैं। दो घंटे का आपको समय मिलता है इन डेढ़ सौ क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। हर क्वेश्चंस दो नंबर का होता है, तो तीन सौ मार्क्स का आपका पेपर होता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप ये आपका पूरा पेपर का क्राइटेरिया होगा कि पेपर में आपको क्या क्या आएगा, कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं, कितने मार्क्स के पेपर आपके क्वेश्चंस आएंगे और कितने क्वेश्चंस आएंगे और कितना आपको समय होगा, ये सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। फिर भी आपका कोई डाउट है तो मैं आपसे बोलूँगा कि आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बेहिचक पूछ लीजिएगा। लेकिन अभी आप कोई भी नया डॉक्यूमेंट्स नहीं बनवाना। मैं इसलिए आपसे बार बार ये बात कह रहा हूँ क्योंकि उत्तर प्रदेश Police Constable की जब जब वैकेंसी आई, इन लोगों ने नए नए जाति प्रमाण पत्र तो ओबीसी कैटेगरी वालों के लिए तो मांगा ही है, कि ओबीसी कैटेगरी वाले अपना नया जाति प्रमाण पत्र दें। तो मैं आपसे इतना ही बोलूँगा कि थोड़ा सा वेट करो, जैसे ही आ जाएगा तो फर्स्ट डे ही मैं आपको बता दूंगा जिस जिसको नया जाति प्रमाण पत्र और नया मूल निवास पत्र बनवाना होगा उसको मैं बिल्कुल बोल दूंगा कि आप लोग बनवा ही लो। और आप सभी लोग जानते हैं Indian Study की हिस्ट्री रही है, उत्तर प्रदेश के पुलिस कांस्टेबल हुआ चाहे यूपीएसआई हुआ, कोई भी एग्जाम हुआ, बिल्कुल धमाकेदार तैयारी करवाई है। इस बार तो और कर, आ, कर रहे तरीके से मैं सोच रहा हूँ कि हिंदी बिल्कुल लाइव आकर के आपको पढ़ाऊँ, ताकि आप लोगों को भी समझ में आए कि एक्चुअल में किस तरीके से आपकी कांस्टेबल की तैयारी करवाई जाती है, समझ रहे हैं? तो फिलहाल मैं आपसे यही बोलूँगा कि आपको लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है कि भैया छब्बीस हज़ार सात सौ चौहत्तर पद, और ये बहुत पद होते हैं, आप ये मान करके चलो छब्बीस हज़ार सात सौ चौहत्तर पद पर यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी आई है या आने वाली है। आप इसके लिए बिल्कुल तत्पर हो जाइए। जो लगातार मैं यूपीएसआई की तैयारी करवा रहा हूँ, आप वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछते हैं कि सर यूपी पुलिस कांस्टेबल की नई वैकेंसी कब आएगी, तो अब आपके सामने ये आने वाली है। और ये वीडियो बनाने का मकसद यही है क्योंकि खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने बोला है, तो ये अब और बात जो है वो आपकी सत्य या बिल्कुल पक्की हो जाती है। तो इसलिए मैं आपसे बोलूँगा कि जितनी जल्दी आप तैयारी करना स्टार्ट कर सकते हैं आप लग जाइए, क्योंकि मैं तो एक ही बात हमेशा से बोलता हूँ कि आप तैयारी नहीं करोगे तो कोई और तैयारी करेगा, आप सिलेक्शन नहीं ले पाओगे तो कोई और सिलेक्शन लेगा, फिर यही कहते रहोगे कि ये सरकार ऐसी थी, ये सरकार वैसी थी। ठीक है, क्वालिफिकेशन लगभग मैंने आपको बता दी है। हाँ, एज को ध्यान रखना कि 18 से लेके 22 तक है। ओबीसी, एससी और एसटी एसटी कैटेगरी को 5 वर्ष के लिए एज में रिलैक्सेशन दे दिया जाएगा। लेकिन ये आपकी एज जो काउंट होगी, अगर आपकी वैकेंसी नवंबर दिसंबर में या अक्टूबर में आ जाती है तो 1 जुलाई 2021 से आपकी क्या होगी, काउंट होगी। और अगर ये वैकेंसी आपकी जनवरी में या नेक्स्ट ईयर आती है तो ये जनवरी 2022 से काउंट होगी। ठीक है, फिर भी आपका कोई भी डाउट रह जाए तो आप बिल्कुल कमेंट्स में पूछ सकते हो, मैं बताने का प्रयास करूंगा। ठीक है, तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही बताना था कि उत्तर प्रदेश की तरफ से आप लोगों के लिए एक बेहतरीन न्यूज़ आई है जो कि मैंने आपको बता दी, और ये न्यूज़ बिल्कुल आप मान करके चल सकते हैं, बिल्कुल सत्य न्यूज़ है। ठीक है, तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।